नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारी education क्लास में जिसका नाम है Plastic processing और मैं हूं आपके साथ दीपक चौहान। तो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को भी एक मोटिवेशन कोट के साथ कि अमीर आप लोगों को उतना बनना है कि कितनी भी महंगी से महंगी चीज़ है उसे आप खरीद सको, लेकिन कीमती आप लोगों को उतना बनना है कि कोई कितना भी अमीर व्यक्ति हो वो आप लोगों को खरीद ना सके। तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। जितनी भी वीडियो हमारी technical father जो हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल है, अब उस पर जितनी भी वीडियो आई हैं उसके जो पीडीएफ नोट्स हैं रिटर्न में, अगर आप वो लेना चाहते हो तो इस व्हाट्सअप नंबर पर हमसे आप कांटेक्ट कर भी सकते हो। और अगर इस चैनल को आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार जल्दी जल्दी से करके सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आने वाली जितनी भी वीडियो हैं उनकी जो नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो इस नए चैनल पर आज हम एक पूरा सिलेबस स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसकी आज ये पहली वीडियो है और इसके बाद में जितनी भी वीडियो आएंगी वो एक सीरीज़ सीरीज़ वाइज आएंगी, यानी कि वन टू थ्री फोर करके, और उसमें पूरा का पूरा जो सिलेबस है, चाहे वो मटीरियल है, Polymer है, चाहे वो इंजेक्शन मोल्डिंग है, एक्सट्रूजन मोल्डिंग है, ब्लो मोल्डिंग है, वो सारी की सारी धीरे धीरे कंप्लीट हम करेंगे। तो ये हमारी पहली वीडियो है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और लाइक कर दें ताकि दूसरे लोगों को भी उसका बेनिफिट हो सके। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो introduction of polymer. आज हम जो Plastic है, Polymer है, उसके बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू लेंगे और बाकी चीज़ें उसी रैंडम क्रम में आप लोगों की चलेंगी। Introduction of polymer. Polymer के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। जब हम Plastic की बात करते हैं तो Plastic के साथ एक पूरा वर्ल्ड आ जाता है, क्योंकि Plastic को पृथ्वी पर अपनी बहुमुखी वर्सेटाइल विशेषता के रूप में जाना जाता है। यानी कि Plastic की वर्सेटाइल का मतलब होता है कि जो इंसान या कोई भी व्यक्ति है, चाहे Plastic है, वो हर जगह फिट हो जाए। तो आप लोग जानते हो जब हम Plastic की बात करते हैं तो क्या Plastic मेडिकल जो एक फील्ड है क्या उसमें फिट नहीं है? क्या बहुत सारे इक्विपमेंट Plastic के नहीं बनाए जाते? बिल्कुल बनाए जाते। जब हम ऑटोमोबाइल्स की बात करते हैं तो इसकी विशेषता वहाँ पर भी देखी जा सकती है, क्योंकि ऑटोमोबाइल्स के बहुत सारे जो पार्ट हैं वो Plastic के बनाए जाते हैं। जब हम इरिगेशन की बात करते हैं तो भी, जब हम फिटिंग की बात करते हैं तो भी, जब हम रियल इस्टेट की बात करते हैं, यानी कि हम किसी भी फील्ड की बात करें उसमें ये जो Plastic है उसकी एंट्री एक बहुत अच्छे लेवल पर आज बन चुकी है। तो इसीलिए बत, इसे बताया गया बहुमुखी, यानी कि जिसके बहुत सारे मुख हो, हर जगह वो एंट्री कर चुकी है। तो इसकी जो वर्सेटाइल विशेषता है उसके रूप में इसे जाना जाता है। जितने भी उत्पाद आज अपनी दिनचर्या में यूज़ करते हो, आप देखते हो जब आप सुबह सोते हो, सोने के बाद में जब आप सुबह उठते हो, सॉरी जब आप सुबह उठते हो और उसके बाद में जब शाम को रात में सोते हो, तो जितनी भी चीज़ें आप लोग यूज़ करते हैं उसमें मैक्सिमम चीज़ें जो होती हैं वो बनी हुई Plastic की ही होती हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर आप देख सकते हो ब्रूश है, जैसे ही आप स्टार्ट करते हो तो आप ब्रूश से करते हो, हैंड कॉम्ब है या पेन है, मग है, मोबाइल है, मोबाइल की जो बॉडी है वो है, टेलीविज़न की बॉडी है, कैबिनेट जिसे हम बोलते हैं, वो सारे ही किसके बने होते हैं, Plastic के बने होते हैं।
सभी Plastic देखने में जब आप लोग लोग देखते हो तो आप लोगों को Plastic का जो मटेरियल, रॉ मटेरियल होता है वो आप लोगों को सारे के सारे एक जैसे लगते हैं। चाहे वो वाइट है चाहे वो नेचुरल है, तो वो सारे आप लोगों को देखने में एक जैसे लगेंगे और आप सोचोगे कि सभी जो Plastic हैं वो लगभग सेम है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हर Plastic के अपने गुण होते हैं और उन गुणों के आधार पर ही Plastic का डिवीज़न किया जाता है, अलग-अलग उन्हें कैटेगरी दी जाती है जिससे पता चल सके कि कौन सी Plastic के गुण क्या हैं और उसे कहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं। और ये जो हमने डिवीज़न किया है इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि उनके जो गुण हैं, जो Plastic के गुण हैं, उनके आधार पर उन्हें कुछ भागों में इसलिए बांट दिया गया है ताकि हम उसे आसानी से अपनी सुविधा के अनुसार प्रयोग में ला सकें। जब हमें पता लगेगा कि हमें एक प्रोडक्ट बनाना है जो इंजीनियरिंग Plastic का बनाना है, जो एक मेटल से मेटल के इक्विवेलेंट हो, ठीक है, तो उसके लिए हम इंजीनियरिंग Plastic का यूज़ करते हैं। तो अगर हम उनकी कैटेगरी नहीं बनाएंगे तो हमें पता ही नहीं लग पाएगा कि हमें कौन सी Plastic का यूज़ किस प्रोडक्ट बनाने के लिए करना है। Plastic का उद्गमन के आधार पर जब Plastic की हम बात करते हैं, रिसोर्सेस, आप लोगों ने वर्ड सुना होगा रिसोर्सेस, hindi में बोलते हैं स्रोत, ठीक है, स्रोत बोलते हैं। तो उसके आधार पर Plastic को हम जो डिवीज़न करते हैं, डिवाइड करते हैं, वो दो पार्ट में करते हैं। एक नेचुरल Plastic होती है, एक सिंथेटिक या आर्टिफिशियल भी हम इसे बोल सकते हैं। अगर hindi की बात करें तो Plastic, प्राकृतिक Plastic और कृत्रिम Plastic हम इसे बोलते हैं। जो नेचुरल Plastic है उसे आप जानते ही हो कि जो नेचुरल Plastic है वो हमें प्राय कहाँ से, पेड़ों से प्राप्त होती है। एक रबड़ के रूप में आप लोगों ने देखा होगा कि जो रबड़ होती है वो हमें पेड़ों से ही प्राप्त होती है, पौधों से प्राप्त होती है, पशुओं से प्राप्त होती है, ठीक है। पशु का जो पनीर है वो भी एक Plastic के ही अंदर आता है, यानी कि नेचुरल Plastic भी हम उसे बोलते हैं। जो कृत्रिम Plastic होती हैं या हम इसे मैन मेड भी बोल सकते हैं, सिंथेटिक भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो कृत्रिम Plastic होती है वो हमें कच्चे तेल से प्राप्त होती है, यानी कि क्रूड ऑयल। अब क्रूड ऑयल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि हाँ, जो न्यूज़ पे लगभग चलता रहता है कि आज जो कच्चा तेल है वो इतने रुपए बैरल है, इतने रुपए बैरल है, इतने पैसे उस पर बढ़ गए, इतने कम हो गए। तो जो कच्चा तेल होता है ये भारत के अंदर नहीं पाया जाता। हम इसे जो अरब, जो अरब की कंट्री हैं हम उनसे वहाँ से इन्हें मंगाते हैं। तो वहाँ पर ये क्रूड ऑयल है वो कच्चा तेल पाया जाता है, ज़मीन के अंदर पाया जाता है। वहाँ से हम बैरल के रूप में भारत लेके आते हैं। उसके बाद में इसे रिफाइनरी में भेजा जाता है और रिफाइनरी में इसके कुछ जो प्रोडक्ट होते हैं कार्बन के अनुसार, कार्बन की संख्या के अनुसार in प्रोडक्टों को अलग-अलग कर लिया जाता है। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर आप लोगों को बता देता हूँ, जब ये रिफाइनरी में जाता है तो जो भारी प्रोडक्ट होते हैं, जैसे आप लोगों का क्या होता है, पे-, पेट्रोल है, डीजल है, पेट्रोल को अलग कर लिया जाता है क्योंकि उसके कार्बन की जो क्वांटिटी होती है वो अलग होती है। डीजल को अलग कर दिया जाता है क्योंकि इसके कार्बन की क्वांटिटी अलग है। जो कैरोसिन ऑयल है उसे अलग कर लिया जाता है, ग्लिसरीन को अलग कर लिया जाता है, मोबी ऑयल जो होता है लुब्रिकेंट होता है उसे अलग कर लिया जाता है, ग्रीस अलग बना लिया जाता है। और जो अंत में बचता है, कुछ आप लोगों ने देखा होगा कि गैसें भी होती हैं, एलपीजी वगैरह, ठीक है, तो ये क्या होती हैं, ये नेचुरल गैस होती हैं, तो इन्हें भी अलग कर लिया जाता है। जब लास्ट में हमारा बच-, बचता है तो क्या बचता है, वो हमारा चा, चारकोल जिसे हम बोलते हो, जिसे सड़क वे सड़कें वगैरह बनाई जाती हैं। तो जो तारकोल होता है उसमें क्या होता है, कार्बन की संख्या सबसे ज़्यादा होती है। इसी कारण से वो क्या होता है, भारी भी होता है और उसके बाद में वो वो जो है अगर हम उसे जलाते हैं तो बहुत बड़े धुएँ के साथ, भारी धुएँ के साथ वो जलता है। और जब किसी चीज़ में किसी भी जो ऑयलिक पदार्थ है उसमें धुआँ अगर ज़्यादा निकलता है तो इसका मतलब उसमें कार्बन की संख्या बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए कार्बन की संख्या सबसे ज़्यादा किस में होती है, चारकोल में होती है। इसलिए वो जलाने पर भी गवर्नमेंट की उस पर रोक है ताकि जो पर्यावरण है उसे नुकसान ना हो सके। तो जब ये आता है तो रिफाइनरी से क्या कुछ Plastic जो प्लांट होते हैं वो इसका जो भी रिफाइनरी होके प्रोडक्ट पहुंचते हैं, हम उनसे क्या बनाते हैं, Plastic बनाते हैं। अब एक चीज़ और आती है, अब कई बार पूछा जाता है कि जी Plastic क्या है, तो हमारे मुंह से एक बात, एक वर्ड निकलता है, हमने पढ़ा है कि Plastic क्या है, Plastic एक polymer है। जब पूछा जाता है कि जी polymer क्या है तो पूछा कहा जाता है कि जी जो polymer, जब Plastic polymer है तो polymer भी Plastic होगा। सिंपल सी बात है, ये तो कोई सोचने वाली बात नहीं है। लेकिन इसीलिए मैंने यहाँ पर नोट करके लिखवाया आप लोगों के लिए सामने, सभी Plastic polymer होते हैं लेकिन सभी polymer Plastic नहीं होते। ये आप लोगों को आंसर देना है अगर आपसे कोई पूछे कि जितनी भी Plastic हैं वो polymer तो होती हैं लेकिन जितने भी polymer हैं वो सभी Plastic नहीं होते हैं। अगर मैं लोहे की बात करूं, मैं आयरन की बात करूं, मेटल की बात करूं तो वो क्या है, वो polymer तो है लेकिन Plastic थोड़ी ना है। अगर मैं पम्मा की बात करूं, अगर मैं पीसी की बात करूं, पीपी की बात करूं, ये Plastic है लेकिन इनके साथ में ये polymer भी हैं। तो आप लोगों को ये याद रखना है, इनके चाहे आप नोट्स भी बनाते चलें साथ के साथ या फिर नोट्स हमसे भी ले सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं कि polymer. अब polymer एक नया वर्ड आ गया कि polymer. तो polymer क्या है? Polymer एक लंबी श्रृंखला या चैन होती है जो छोटे-छोटे monomer से मिलकर बनी होती है। आप लोगों ने देखा होगा कि पॉली, पॉली का मतलब होता है बहुत सारे, ठीक है। अगर मैं वन की बात करूं तो टू की बात करूं, इन्हें गिना जा सकता है। लेकिन जब मैं पॉली की बात करता हूं तो ये बहुत सारे हो सकते हैं, इनकी कोई संख्या निश्चित नहीं हो सकती, इन्हें कितना भी बड़ा आप लोग बना सकते हो। तो polymer की जब हम बात करते हैं तो ये एक लंबी चैन होती है जो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल से बनकर मिलकर बनी होती है, और in जो मॉलिक्यूल, जो मॉलिक्यूल से बनकर ये मिलकर बना होता है polymer, उसे हम बोलते हैं monomer, ठीक है। तो एक डेफिनेशन और मैं आप लोगों को बता देता हूँ इसकी, जब दो या दो से अधिक monomer मिलकर एक बड़ा मॉलिक्यूल बनाते हैं, एक बड़ा यौगिक बनाते हैं, उसे हम बोलते हैं polymer. तो ये दोनों ही जो लैंग्वेज हैं या डेफिनेशन है वो आप लोगों को याद कर लेनी है। इसके बाद में हम polymer को डिवाइड कर लेते हैं। जैसे hindi में बोलते हैं ना संधि विच्छेद करना, तो जब हम इसे बोलते हैं डिवाइड, डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, पॉली। पॉली का मतलब होता है मैनी, मैनी यानी कि hindi में बहुत सारे। जब हम पॉली को इसमें डिवाइड करते हैं मर, एम ई आर मर, तो मर का मतलब होता है पार्ट ऑफ यूनिट, यानी कि एकल यूनिट, किसी भी पार्ट की एक सिंगल यूनिट। जब हम मोनो की बात करते हैं, मोनो का मतलब होता है वन, ठीक है। Mono, tri, di, di, tri, टेट्रा, पेंटा, ये सारी चीज़ें इसी में आती हैं। तो monomer, अब बात आई एक नया वर्ड निकल के आया monomer. तो monomer को क्या कहते हैं, monomer क्या होता है? monomer वो होता है जो एक दूसरे से जुड़कर एक बड़े यौगिक का निर्माण करते हैं, जिसे हमने क्या बोला, जिसे हमने polymer बोला। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो एक स्ट्रक्चर दी हुई है, polymer की स्ट्रक्चर दी हुई है। यहाँ पर हमने ये मॉलिक्यूल लिया जिसका नाम क्या है, monomer. ये क्या है, monomer. किसका monomer है? ये एथिलीन का monomer है। जब हमने इसका क्या कराया, पॉलीमराइजेशन कराया, तो हमें एक नया कंपाउंड मिला, एक नया यौगिक मिला जो काफ़ी बड़ा था, जिसे हमने क्या कहा, polymer. और ये किसका polymer बना, ये पॉलीएथिलीन का polymer बन गया। यानी कि छोटे-छोटे मॉलिक्यूल को जोड़कर, monomer को जोड़कर हमने जब इन्हें एक दूसरे से ऐड कर दिया तो जो बड़ा कंपाउंड बना उसे हमने क्या कहा, polymer कहा। तो आज के लिए ये video इतनी है। तो मुझे आप लोगों को एक थोड़ा सा ओवरव्यू देना था कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं, लेकिन नेक्स्ट video को हम और आगे बढ़ाएंगे पार्ट सेकंड में। तो कोई भी video आप मिस, मिस ना करें, बिल्कुल भी कोई लेक्चर मिस ना करें, ताकि आप लोगों से कुछ भी चीज़ छूट ना सक-, छूट ना सके। तो इसलिए आप लोगों को क्या करना है, एक डायरी बना लेनी है, एक रजिस्टर नोट्स बना लेने हैं, और उसके अंदर आप लोगों को इससे video को पॉज कर करके रोक रोक के ये सारे के सारे नोट्स आप लोगों को बना लेने हैं। तो video अगर आप लोगों को पसंद आई है तो video को लाइक ज़रूर कर दें, और दोस्तों को ये नया चैनल है Plastic processing का, इसे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लें, दोस्तों को ये video शेयर कर दें ताकि उन्हें भी बेनिफिट हो सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।